हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस चैनल में। आज के इस वीडियो लेक्चर में आप देखेंगे BPSC TRE 3.0 PGT maths के लिए कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम का डिस्कशन। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। आज का पहला क्वेश्चन है the range of sine inverse x plus cos inverse x plus tan inverse x is. आपको एक फ़ंक्शन दिया हुआ है sine inverse x plus cos inverse x plus tan inverse x और आपको इसका रेंज निकालना है। तो आप इस फ़ंक्शन को आप एफ़ एक्स मान लीजिए। तो f x is equals to हो गया है आपका sine inverse x plus cos inverse x plus tan inverse x. Clear है? अब आप यहाँ पर फटाक से फॉर्मूला लगा दीजिए कि sine inverse x plus cos inverse x बराबर क्या हो जाएगा, पाई बाई टू। तो f x is equals to हो गया pi by two plus tan inverse x, यानी सिंगल फ़ंक्शन में हम इसको ले आए। ठीक है, sine inverse x plus cos inverse x का वैल्यू हो जाता है पाई बाई टू, ये फॉर्मूला है, इसको ध्यान दीजिएगा। अब हम इसी का रेंज निकालेंगे। तो आप जानते हैं कि टेन इनवर्स एक्स का जो रेंज है वो होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, लेकिन इंटरवल ओपन होता है, यानी न तो माइनस पाई बाई टू शामिल होता है और ना ही प्लस पाई बाई टू शामिल होगा। टेन इनवर्स एक्स के रेंज में माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होगा, लेकिन इंटरवल ओपन होता है। अब आप इसमें पाई बाई टू ऐड कर दीजिए तो pi by two plus tan inverse x मिल जाएगा। और इधर क्या मिलेगा, पाई बाई टू में पाई बाई टू ऐड करेंगे तो हो जाएगा पाई। और इधर क्या मिलेगा, माइनस पाई बाई टू में पाई ऐड करेंगे पाई बाई टू तो मिलेगा ज़ीरो। और यही ना आपका एफ़ एक्स है, तो एफ़ एक्स छोटा हो गया पाई से और बड़ा हो गया ज़ीरो से, तो इसका रेंज क्या हो गया, इसका एफ़ एक्स का जो रेंज है वो हो गया ज़ीरो से पाई, लेकिन न तो ज़ीरो शामिल है और ना ही पाई शामिल है, तो हो जाएगा ओपन इंटरवल ज़ीरो से पाई। ध्यान दीजिएगा, देखिए ऑप्शन ए में भी है ज़ीरो से पाई, लेकिन ये क्लोज इंटरवल है। इस तरह के छोटे मोटे बात को जरा ध्यान दीजिएगा। <clears throat> यही एक दो सवाल जो है ना, गलती हो जाएगा तो सिलेक्शन से दूर कर देगा। ज़ीरो से पाई होगा लेकिन ओपन इंटरवल होगा। उम्मीद है कि अच्छे से आप सीख गए होंगे इस सवाल को। वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कमेंट जरूर कीजिए, यही हम लोगों को एनर्जी देता है। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं।
क्या कहता है अगला क्वेश्चन देखिए तो। <clears throat> क्वेश्चन है sine of pi by three minus sine inverse minus half. तो आपको यहाँ पहले लगा देना चाहिए कि sine inverse minus theta is equals to होगा minus of sine inverse theta. तो आप सवाल हम लिख देते हैं जरा, sine of pi by three minus sine inverse minus half का मतलब क्या हो गया, साइन इनवर्स माइनस थीटा मतलब माइनस साइन इनवर्स थीटा। तो ये माइनस और ये माइनस मिल करके हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा साइन इनवर्स और ये वन बाई टू पॉजिटिव हो गया। क्लियर हुआ बात? एक बार फिर से इसको देख लीजिए। ये आपका हो गया sine of pi by three minus sine inverse minus half. तो साइन इनवर्स माइनस हाफ को क्या लिख सकते हैं, माइनस साइन इनवर्स हाफ। अब माइनस एगो पहले से था तो माइनस माइनस हो गया प्लस साइन इनवर्स हाफ। अब आप देखिए कि साइन इनवर्स हाफ को आप क्या लिख सकते हैं, हाफ का मतलब हुआ साइन तीस डिग्री। तो साइन इनवर्स साइन थीटा बराबर होता है थीटा, ये आप जानते हैं। Sine inverse sine theta is equals to होता है थीटा। तो sine inverse sine thirty degree तो सिर्फ हो जाएगा थर्टी डिग्री, यानी ये इसका value sine inverse one by two के जगह पर आप लिख सकते हैं तीस डिग्री। तीस डिग्री मतलब कितना, पाई बाई सिक्स। क्लियर है? अच्छा ये कितना है, पाई बाई थ्री, यानी कितना, साठ डिग्री। तो ये साठ डिग्री और ये तीस डिग्री, तो कितना हो गया, नाइन्टी डिग्री। तब ये हो जाएगा साइन नाइन्टी डिग्री, लिखने की जरूरत नहीं है, साइन नाइन्टी डिग्री। अब साइन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू कितना, तो वन। क्लियर है बात? साइन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू वन। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, जरा एक बार पढ़िए, निश्चित रूप से आपसे बन जाएगा सवाल। क्वेश्चन है the number of arbitrary constant in the general solution of a differential equation of fourth order. किसी डिफरेंशियल इक्वेशन जिसका ऑर्डर फोर्थ है उसके जनरल सॉल्यूशन में आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या कितनी होगी। तो इसको तो आप ऐसे ही बना देंगे, आप जानते हैं कि number of arbitrary constant in the general solution of a differential equation of nth order is n. जितने उसके ऑर्डर होंगे उतना ही उसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या होगी जनरल सॉल्यूशन में। अगर यही कह देता पार्टिकुलर सॉल्यूशन, तो पार्टिकुलर सॉल्यूशन का मतलब होगा फ्री फ्रॉम कांस्टेंट। तो कितना भी ऑर्डर का डिफरेंशियल इक्वेशन हो जाए अगर पार्टिकुलर सॉल्यूशन की बात होगी तो उसके सॉल्यूशन में आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या जीरो होगा, लेकिन जब जनरल सॉल्यूशन की बात होगी तो जनरल किसी डिफरेंशियल इक्वेशन के जनरल सॉल्यूशन में आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या उतनी ही होती है जितना उस डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर होता है। इस डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर है फोर्थ, तो जनरल सॉल्यूशन में आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या भी हो जाएगी फोर। अगर यही रहता पार्टिकुलर सॉल्यूशन तो आर्बिट्ररी कांस्टेंट हो जाता जीरो, आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या हो जाती जीरो। यानी number of arbitrary constant in a general solution of a differential equation is same as that of order of the differential equation, whereas the number of arbitrary constant in the particular solution of a differential equation is zero. किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन में जितना ऑर्डर है उतना ही आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या होगी, लेकिन तब जब सॉल्यूशन जनरल हो। और अगर सॉल्यूशन पार्टिकुलर हो जाए तो उसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट की संख्या जीरो हो जाएगी। आप दूसरी भाषा में कह सकते हैं कि किसी डिफरेंशियल इक्वेशन का जो पार्टिकुलर सॉल्यूशन है वो आर्बिट्ररी कांस्टेंट से फ्री होता है, free from arbitrary constant. Like कर दीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो जरूर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में इसे शेयर कीजिए। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए इस ये क्वेश्चन लिया गया है थ्री डी प्लेन से। क्वेश्चन है the plane two x minus pi plus four z is equals to three and five x minus two point five y plus ten z is equals to six R. दो प्लेन दिया हुआ है। इसमें आपको थ्योरी जानना चाहिए कि अगर एक प्लेन का इक्वेशन है a one x plus b one y plus c one z is equals to d one, और दूसरा प्लेन है a two x plus b two y plus c two z बराबर डी टू, तो ये दोनों प्लेन एक दूसरे के पैरेलल होगा यदि ए वन बटा ए टू बराबर हो जाए बी वन बटा बी टू और बराबर हो जाए सी वन बटा सी टू। ये थ्योरी आपको याद रखना चाहिए। और एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगा यदि a one a two plus b one b two plus c one c two बराबर जीरो हो जाए। ये दो थ्योरी याद रखना है। अब आप देखिए कि आपके पास जो इक्वेशन दिया हुआ है वो क्या है।
आपके पास इक्वेशन है two x minus y plus four z is equals to three. हम इसको लिख लेते हैं। क्या था equation? Two x minus y plus four z is equals to three. और दूसरा इक्वेशन क्या है? Five x minus two point five y plus ten z बराबर six. Five x minus two point five y plus ten z is equals to six. अब आप देखिए कि a one by a two क्या है, तो a one by a two आपको मिलेगा टू अपॉन फाइव, यानी one upon two point five, अढ़ाई दूनी पाँच। और देखिए कि b one by b two आपको क्या मिल रहा है, तो b one by b two आपको हो जाएगा, बी वन है आपका देखिए माइनस वन, और बी टू क्या है, बी वन है माइनस वन और बी टू क्या है, ये देखिए minus two point five, minus two point five, तो माइनस से माइनस कट गया, यानी one by two point five. तो जो बी वन बटा बी टू मिला वही आपको a one by a two मिल गया। ये देखिए a one by a two. तो आप समझ जाइए कि अब क्या होगा, लेकिन हमको तो बताना पड़ेगा, आंसर तो आप यहीं से मार दीजिएगा। C one by C two भी निकाल लीजिए, तो सी वन कितना था फोर, सी टू है टेन, फोर अपॉन टेन, चार अढ़ाई दस, यानी one upon two upon one by two upon five, यानी ये दोनों प्लेन एक दूसरे के क्या हो गया। अब आप निर्णय लीजिए जल्दी से, वीडियो पॉज कर कर करके क्या हो जाएगा भाई, तो दोनों प्लेन एक दूसरे के पैरेलल हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि ए वन बटा ए टू बराबर हो गया बी वन बटा बी टू बराबर हो गया सी वन बटा सी टू। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए करा question f x is equals to x to the power hundred plus x to the power ninety nine plus x to the power ninety eight plus dot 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 plus x plus one, तो एफ डैश वन का वैल्यू क्या होगा। इस टाइप का सवाल बहुत कॉमन है, जानना चाहिए। देखिए एफ डैश वन का मतलब क्या हुआ कि एफ डैश एक्स में एक्स के जगह पर वन रखिए। ऐसा नहीं कि एक्स के जगह पर वन रख के फिर डिफ्रेंशिएट कीजिए, नहीं, ये मिसकंसेप्शन हो जाएगा। एफ डैश वन का मतलब हुआ एफ डैश एक्स में एक्स के जगह पर वन रखिए। बहुत सारे लोग ऐसा समझते हैं कि पहले हम वन रख दें तो मिल जाएगा एफ वन, आप फिर डिफ्रेंशिएट कर देंगे एफ वन को तो एफ डैश वन मिल जाएगा। नहीं भाई, एफ वन कांस्टेंट हो गया तो डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो जीरो ना हो जाएगा।
पहले एफ एक्स को डिफरेंशिएट कीजिए तो एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, ये एफ एक्स था तो एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, एफ डैश एक्स हो जाएगा आपका एक्स के पावर हंड्रेड का डिफरेंशिएशन क्या होगा, ये हो जाएगा हंड्रेड इंटू एक्स का पावर नाइन्टी नाइन। फिर एक्स के पावर नाइन्टी नाइन का डिफरेंशिएशन क्या होगा, नाइन्टी नाइन इंटू एक्स का power ninety eight plus dot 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 x का डिफरेंशिएशन वन और वन का डिफरेंशिएशन जीरो। अब एफ डैश वन का मतलब क्या होगा, एफ डैश वन का मतलब हो गया जहां जहां एक्स है वहां वहां वन रख दीजिए, तो एफ डैश वन क्या हो जाएगा, हंड्रेड इंटू वन का पावर नाइन्टी नाइन, तो वन का पावर कोई भी करेंगे तो वन ही मिलेगा, वन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड, वही टर्म यहाँ है, वन का पावर नाइन्टी एट यानी वन, वन को नाइन्टी एट नाइन से मल्टीप्लाई कीजिए, डॉट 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 कहाँ तक, वन तक। अब एक से लेके सौ तक का योगफल हो गया थी, तो आप जानते हैं कि एक से लेकर के एन तक के जोड़ को हम क्या कहते हैं, सिग्मा एन, और इनका वैल्यू क्या मिलेगा, N into N plus one by two. तो एक से लेके सौ तक का जोड़ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सौ गुने एक सौ एक बटा दो, यानी पचास दूनी सौ, तो पचास गुना एक सौ एक, एक सौ एक को पचास से गुना कीजिएगा तो ये मिल जाएगा फिफ्टी फिफ्टी, फिफ्टी फिफ्टी, यानी आंसर हो जाएगा ए। क्लियर है बात? अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपको डेरिवेटिव से लिया गया है, बस प्रैक्टिस करते रहना है। F x is equals to है एक्स साइन एक्स, तो f dash pi by two क्या होगा, देखिए f x is equals to है एक्स साइन एक्स, तो f dash x is equals to क्या हो जाएगा, you into we का डेरिवेटिव क्या मिलेगा, you into we का derivative plus v into u का डेरिवेटिव। अब आप इसको ढंग से देखिए, यू क्या था एक्स, भी क्या था साइन एक्स, तो एक्स गुना साइन एक्स का derivative cos x plus sine x into x का डेरिवेटिव वन, तो f dash x is equals to हो गया एक्स इंटू कॉस एक्स, अब प्लस साइन एक्स। अब आपको फाइंड करना है f dash pi by two. F dash pi by two का मतलब क्या हुआ कि एफ डैश एक्स में जहां जहां एक्स है वहां वहां पाई बाई टू, तो एक्स के जगह पर pi by two into cos pi by two. Cos pi by two का मतलब क्या हुआ, कॉस नाइन्टी डिग्री का वैल्यू जीरो, जब जब एंगल नाइन्टी डिग्री के ऑड मल्टीपुल पर पहुंचेगा कॉस का मान जीरो हो जाएगा।
और ये हो गया sine pi by two, sine ninety, तो साइन नाइन्टी का वैल्यू हो जाता है वन। तो pi by two into zero हो गया ज़ीरो, अब प्लस वन यानी वन। तो इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए वन। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन कहता है कि if one minus i is a root of the equation x square plus a x plus b is equals to zero, where a b belongs to real number, then the value of a minus b is, a minus b का वैल्यू क्या प्राप्त होगा? जरा ध्यान दीजिए। पहला थ्योरी तो आपको इसमें ध्यान देना होगा कि जब रूट इमेजिनरी हो जाए यानी कॉम्प्लेक्स हो जाए तो रूट हमेशा कंजुगेट के फॉर्म में होता है। The imaginary root of a quadratic equation always occurs in conjugate form. इसको सुन के आप लिख लीजिए, वीडियो पॉज कीजिए और इस लाइन को सुन कर करके आप नोट्स कॉपी में इसको लिख लीजिए। क्या भाई कि the imaginary root of a quadratic equation with real coefficient always occurs in conjugate form. Conjugate form इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक रूट है वन माइनस आई तो दूसरा रूट हो जाएगा वन प्लस आई। इसमें कहीं से कोई किंतु परंतु वाली बात नहीं है मेरे दोस्त। तो एक रूट है वन माइनस आई, दूसरा रूट हो जाएगा वन प्लस आई। और इक्वेशन आपका क्या दिया हुआ है, x square plus a x plus b is equals to zero. तो आप यहां से आप यूज कीजिए इनके प्रॉपर्टीज को कि sum of roots is equals to क्या होता है। तो सम ऑफ रूट्स होता है माइनस बी बाई ए, यानी माइनस, और देखिए बड़ी चालाकी से सवाल बनाने वालों ने क्या किया है कि बी के जगह पर ए कर दिया है। ए होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट और बी होता है एक्स का कोफिशिएंट, लेकिन यहाँ एक्स का कोफिशिएंट ए है, इसको जरा ध्यान दीजिएगा। तो अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा माइनस बी बाई ए, लेकिन बी के जगह पर ए है और ए के जगह पर वन है। अब यहाँ अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, इन दोनों को जोड़ दीजिए तो आई से आई कट जाएगा, एक और एक हो जाएगा दो, तो दो बराबर हो गया माइनस ए, यानी ए बराबर हो गया माइनस दो। फिर से एक बार, अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला होगा minus b by a, b के जगह पर हो गया ए, ए के जगह पर हो गया वन, तो माइनस ए बटा वन यानी माइनस ए, अल्फा के जगह पर वन माइनस आई, बीटा के जगह पर वन प्लस आई, दोनों को जोड़ दीजिए, आई से आई कैंसिल होगा, वन और वन टू मिलेगा, तो टू बराबर माइनस ए, यहाँ से ए का मान मिल गया माइनस टू।
अब निकाल देते हैं प्रोडक्ट ऑफ़ रूट्स। तो अल्फ़ा इंटू बीटा बराबर होगा सी बाई ए, सी के जगह पर बी है और ए के जगह पर वन, यानी वन। अब अल्फ़ा इंटू बीटा मतलब one minus i into one plus i, तो इसको गुना करेंगे तो ए माइनस बी गुना ए प्लस बी यानी a square minus b square बराबर हो गया बी। तो आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है? माइनस वन, ये आयोटा है। इसका खोज किसने किया था? यूलर ने। क्यों किया था? निगेटिव नंबर के स्क्वायर रूट को फाइंड करने के लिए। तो वन माइनस माइनस वन यानी वन प्लस वन बराबर टू, तो बी का वैल्यू हो गया टू। ये आपको ध्यान रखना चाहिए कि वन माइनस आई स्क्वायर बराबर टू होता है और वन प्लस आई स्क्वायर बराबर ज़ीरो। सवाल बनाने के बाद इस रिज़ल्ट को हम लिख देंगे। तो ए बराबर हो गया माइनस टू और बी बराबर हो गया टू। अब सवाल क्या कह रहा है? कह रहा है ए माइनस बी निकालिए, ए माइनस बी निकालिए। तो ए माइनस बी हो जाएगा, ए हो गया माइनस टू, बी हो गया आपका प्लस टू, तो माइनस टू और माइनस टू मिल करके हो गया माइनस फोर, आंसर हो जाएगा ए। इस सवाल को हड़बड़ा करके बनाने पर आदमी ज़ीरो आंसर मार देगा। <clears throat> ये वो माइनस टू और एगो आ गया प्लस टू, तो इन दोनों का जोड़ हो गया ज़ीरो। नहीं, ए माइनस बी फाइंड करना था। तो ये बहुत ही अच्छा सवाल है मेरे हिसाब से, वी वी आई प्रॉब्लम है, इसको ध्यान दे दीजिएगा। और अभी हमने आपको कहा था कि हम आपका इसका रिजल्ट लिख देते हैं, तो इसके रिजल्ट को आप देख लीजिए कि आई स्क्वायर बराबर होता है minus one, one plus i square बराबर होता है zero, one minus i square बराबर होता है टू। आई का कोई भी पावर यदि <clears throat> चार के मल्टीपुल में है तो इसका वैल्यू होगा वन, चार के मल्टीपुल से एक ज़्यादा है तो आई होगा, चार के मल्टीपुल से दो ज़्यादा है तो माइनस वन होगा, और चार के मल्टीपुल से तीन ज़्यादा है तो माइनस आई, चार के मल्टीपुल से चार ज़्यादा हो ही नहीं सकता। एक रिजल्ट आप और याद रखेंगे कि आई के चार लगातार पावर का जोड़ हमेशा ज़ीरो होता है। The sum of four consecutive powers of i is always zero. इस रिजल्ट को भी आप ध्यान में रखेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कुछ लोग कमेंट में लिखते हैं बड़ा वीडियो बनाइए सर, और बहुत कुछ करना चाहते हैं <laughs> लेकिन व्यवस्था नहीं है भाई। बड़ा वीडियो को बनाने पर उसको अपलोड करने में बड़ी समस्या होती है, नेटवर्क जहाँ मिलता है वहाँ जाके अपलोड कर लेता हूँ वाईफाई से। तो थोड़ी सी समस्या है, आप बात को समझिए। और चार पाँच सवाल बनाने का मतलब चार पाँच चैप्टर आपका हो जाता है फ्लुएंटली। अगर प्रतिदिन आप दस पंद्रह बीस मिनट ही आप दे लेते हैं तो ये हमारे हिसाब से बुरा नहीं है। इसको आप करते रहिए, कंटिन्यू करते रहिए। और बाकी प्लेलिस्ट में जाकर आप देखिए, बहुत सारे चैप्टर्स का लेक्चर बड़े इजी मीडियम में बनाया हुआ है। ये अलग बात है कि वीडियो साधारण भाषा में बनाया हुआ है और वीडियो में मतलब आपको वो चीज़ नहीं दिखेगा कि स्मार्ट बोर्ड, बहुत अच्छा लाइट, बहुत अच्छा साउंड, लेकिन हमने भरसक पूरा प्रयास किया है कि कंसेप्ट को इजी माध्यम में आपके पास रख दिया जाए। तो आपके पास अभी बहुत समय अब निकल गया है, डेट बढ़ गया है, तो आप जाइए प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट में जिस चैप्टर को आप देख के पढ़ना चाहते हैं उसको पढ़िए। बहुत सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं, दस पंद्रह बीस मिनट अगर आप देखते हैं तो हम लोग का चैनल भी थोड़ा ग्रोथ हो जाएगा और आपको फ़ायदा मिल जाएगा। जितना देर में आप पढ़ेंगे एक चैप्टर को, उतना देर में एक लेक्चर को अगर आप देखेंगे तो वो आपको रिवाइज हो जाएगा। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं फालतू बात वीडियो में करता ही नहीं हूँ। अगर पंद्रह मिनट का वीडियो है तो आप समझ लीजिए कि पंद्रह मिनट में उस चैप्टर के मैक्सिमम बातों को कह दिया गया है। बात अगर करें प्रॉब्लम वाले वीडियो को तो दस मिनट के वीडियो में तीन चार अच्छे अच्छे सवाल कर दिए गए हैं। ऐसा नहीं कि एक वीडियो पंद्रह मिनट का है जिसमें दस मिनट थेथरोलॉजी ही किया गया है, ऐसा कोई बात नहीं है। तो कोई भी टॉपिक को आप जाकर देखिए प्लेलिस्ट में, प्रॉब्लम के प्लेलिस्ट को देखिए जाकर कर करके बहुत फ़ायदा कर जाएगा। तो बहुत सारे चीज़ बने हुए हैं। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। लास्ट प्रॉब्लम आज के क्लास का क्वेश्चन है A plus I B is equals to C plus I D. दो <clears throat> कम्प्लेक्स नंबर एक दूसरे के बराबर है तो इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर होगा और रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर होगा, यानी ए और सी बराबर होगा, बी और डी बराबर होगा। ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है तो आपको दूसरे मेथड में जाना होगा। क्या करेंगे भाई, तो A plus I B is equals to है सी प्लस आई डी, दोनों तरफ आप मॉडुलस लगा दीजिए। ऐसा कर सकते हैं, किसी कम्प्लेक्स नंबर में आप दोनों तरफ मॉडुलस लगा सकते हैं, दोनों तरफ कंजुगेट लगा सकते हैं। तो ए प्लस आई बी का मॉडुलस होगा A square plus B square. अगर कोई कम्प्लेक्स नंबर है z is equals to A plus I by, तो इसके मॉडुलस को लिखते हैं मॉड जेड से, और मॉड जेड का फॉर्मूला होता है under root A square plus B square. इसी प्रकार से सी प्लस आई डी है दूसरा कम्प्लेक्स नंबर, तो इनका मॉडुलस होगा under root C square plus D square. अब आप दोनों तरफ़ स्क्वायर कर दीजिए तो ए स्क्वायर जोड़ B square is equals to होगा C square plus D square. अब इस दोनों टर्म को इधर आप ले आइए तो आपको मिल जाएगा, या यही तो आपका ऑप्शन दिया हुआ है, देखिए option number D, A square plus B square is equals to C square plus D square. हम उम्मीद करते हैं कि आज का ये सेशन आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। कृपया अपनी भावनाओं को कमेंट के माध्यम से ज़रूर व्यक्त करें। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास कीजिए। आप इस वीडियो को अपने यंगस्टर, जूनियर्स, आस पड़ोस के के लोगों में जो इस बार टेंथ पास किए हैं उनको भी सेंड कर सकते हैं कि वो बेसिक को प्लेलिस्ट में जाकर बेसिक यानी इलेवन ट्वेल्व पढ़ने से पहले जो बेसिक कोर्स होता है उसको पढ़ लें। आप जाएंगे प्लेलिस्ट में देखेंगे बेक बना हुआ है वीडियो ये फाउंडेशन बैच के विद्यार्थियों के लिए जो जस्ट टेंथ पास करते हैं और एलेवेंथ में जाते हैं तो उनको जब असुविधा होती है तो उसके लिए कुछ बेसिक वीडियो बनाया हुआ है जिसका नाम है फंडामेंटल ऑफ मैथ्स। तो आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, फंडामेंटल ऑफ मैथ्स को देखेंगे और उसको अपने जूनियर्स जो इस बार टेंथ पास किए हैं उनको शेयर करेंगे, उनको कुछ फ़ायदा मिल जाएगा। और आप भी एक बार देख लेंगे तो आपको भी फ़ायदा करेगा। उसमें बेसिक बात बताया गया है, यानी मॉडुलस, लॉगरिदम और भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो एकदम बेसिक है उसको बताया गया है। तो आप प्लेलिस्ट में जाकर करके फंडामेंटल ऑफ मैथ्स को देखना नहीं भूलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।